Brought to you by Infinix.
Infinix smartphones पे आ रही है सेल फिर एक बार। पगली सेल अभी बाकी है।
नमस्कार, Saurabh Dwivedi नाम है हमारा और आप देखना शुरू कर चुके हैं Lallantop Show। आज शो की शुरुआत एक पॉलिटिकल किस्से की बुनियाद से करते हैं। दौर था आज़ादी की लड़ाई के आखिरी चरण का, 1946 का बरस। तब के हैदराबाद राज्य में एक जगह थी वरवट्टी, फिलवक्त ये कर्नाटक में है। हैदराबाद के निज़ाम के कुछ सैनिक वरवट्टी के एक गांव जाते हैं। घर के बाहर बच्चा खेल रहा था, उम्र करीब तीन बरस की रही होगी। पिता काम पर गए थे, घर में माँ और बहन थी। निज़ाम के सैनिकों ने दोनों को जिंदा जलाकर मार डाला। बच्चा देखता रहा और दर्दनाक दृश्य जिंदगी भर के लिए उसकी आंखों में कैद हो गया। ये बच्चा आज सुर्खियों का सरताज बना है। इसका नाम mallikarjun kharge है। कर्नाटक के बड़े और स्थापित नेताओं के बीच अपनी पहचान बना चुके mallikarjun kharge 2019 से पहले कभी चुनाव नहीं हारे mallikarjun kharge और अब कांग्रेस के नए अध्यक्ष mallikarjun kharge. कैसे बन गए वो कांग्रेस के अध्यक्ष? क्या सिर्फ गांधी परिवार के प्रति वफादारी उनके खाते में जाएगी या 50 बरस से ज्यादा का सार्वजनिक जीवन का अनुभव जाएगा? एक अति सामान्य पृष्ठभूमि से आना, गरीब पृष्ठभूमि से आना, दलित परिवार से आना, संघर्ष के जरिए आगे बढ़ना, ये गिना जाएगा या फिर ये गिना जाएगा कि तीन दफा सीएम का पद काफी करीब आया उनके, लेकिन वो बन नहीं पाए और ये उनके राजनीतिक जीवन के बड़े मलालों में से गिना जाता है। सब पर बात करेंगे, इस पर भी कि इस चुनाव को किसने नूरा कुश्ती कहा और किसने कहा कि हमने कम से कम चुनाव करवाए। तो तो सत्ता पक्ष, प्रतिपक्ष, तमाम राजनीतिक दलों के बयान हैं जो सामने आ रहे हैं, क्योंकि 19 अक्टूबर 2022 की दोपहर को mallikarjun kharge को कांग्रेस का नया अध्यक्ष निर्वाचित कर दिया गया है। शो में उन पर बात करेंगे, उनकी पॉलिटिकल जर्नी पर बात करेंगे। बात कल शो में जिस बात पर हुई थी वो भी आगे बढ़ेगी, bilkis bano के दोषियों की रिहाई, क्योंकि उस पर कुछ नए खुलासे हो रहे हैं। सुर्खियां भी कई हैं। सबसे पहले गौर करिए बड़ी खबर पर। अरसे बाद देश की किसी पार्टी में राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव होते देखा गया, इसलिए क्योंकि एक से ज्यादा उम्मीदवार मैदान में थे। कई राजन-, राजनीतिक दलों ने आरोप लगाया कि चुनाव दिखावे का था, क्योंकि सर्वशक्तिमान आला कमान ने तो पहले ही संकेत कर दिया गया था। ये आरोप भी इसलिए लगे, फिर कई ने कहा क्योंकि चुनाव कम से कम हुए तो।
कांग्रेस के वरिष्ठ नेता mallikarjun kharge और तिरुवनंतपुरम से सांसद shashi tharoor के बीच मुकाबला हुआ। 17 अक्टूबर के दिन वोटिंग हुई और आज यानी 19 अक्टूबर 2022 को दोपहर तक not so breaking खबर भी आ गई। चुनाव प्रबंधक मधुसूदन मिस्त्री ने नतीजे घोषित किए और ये थे नतीजे। कुल वोट पड़े 9385। ये कांग्रेस के वो डेलीगेट्स थे जिन्होंने वोट डाले जो इस वोटर लिस्ट में थे। mallikarjun kharge को वोट मिले सात हजार आठ सौ संतानवे, shashi tharoor को वोट मिले 1072, जबकि 416 वोट इनवैलिड हो गए। किसी ने दस्तखत सही नहीं किए, किसी का और कोई तकनीकी कारण रहा। यानी बड़े अंतर से mallikarjun kharge की जीत हुई जो पहले से तयशुदा मानी जा रही थी। गांधी परिवार ने सार्वजनिक तौर पर ऐलान नहीं किया था, पर सब जानते थे कि जब सी डब्ल्यू सी के सब मेंबर किसी उम्मीदवार के प्रस्तावक बन रहे हैं तो इसका अर्थ क्या होगा। खड़गे गांधी परिवार के अप्रत्यक्ष रूप से उम्मीदवार थे। ऐसे में shashi tharoor की उम्मीदवारी नाम मात्र की रह गई थी। साल उन्नीस सौ अंठानवे में जब sonia gandhi पहली बार कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी, सीताराम केसरी को हटाकर, तब सीडब्ल्यूसी में ही मामला निपट गया था, चुनाव की नौबत नहीं आई थी। हालांकि जब sonia gandhi चुनाव लड़ी थी तब जितेंद्र प्रसाद ने उन्हें चुनौती दी थी। तो उन्नीस सौ अंठानवे से अब तक यानी पूरे 24 साल बाद ऐसा हो रहा है जब गांधी परिवार से इतर कोई व्यक्ति कांग्रेस का अध्यक्ष बन गया है। चचा केसरी का हमने जिक्र किया, उसके पहले के भी कई उदाहरण रहे हैं। आज जब काउंटिंग हो रही थी तो shashi tharoor गुट के प्रतिनिधियों ने चुनाव में कुछ अनियमितताओं की बात भी कही। shashi tharoor के पोलिंग एजेंट सलमान सोज, उन्होंने मधुसूदन मिस्त्री से मिलकर चुनाव में हुई गड़बड़ियों पर लिखित शिकायत की, ऐसी खबर आई। सोज ने यूपी, तेलंगाना समेत कुछ राज्यों में जिस तरीके से पोलिंग या काउंटिंग हुई उसके बारे में बात कही, लेकिन जब प्रेस ने उनसे सीधा सवाल पूछा तो उनका आखिरी जवाब था कि हमने जो इश्यूज थे उनके बारे में बता दिया है, पब्लिकली डिस्कस नहीं करूंगा, हम सब मिलकर कांग्रेस पार्टी को मजबूत बनाना चाहते हैं। अब मौका आ गया है कि हम विजेता और जो पराजित हुए उन नेताओं के बयान सुन लें।
उन्होंने कहा कि आपको अभिनंदन, आप कांग्रेस के अध्यक्ष बने हैं और मैं एक कांग्रेस के सिपाही के नाते काम करते रहूंगा और आगे बढ़ेंगे सब मिलके, ऐसा उन्होंने मुझसे कहा। इसीलिए बड़ी, मुझे बड़ी खुशी होती है कि वो पदयात्रा में रहते हुए वो अपना थोड़ा सा समय मेरे लिए उन्होंने फोन पे बिताया।
मैं बहुत आभारी हूं कि इतने सारे कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने मुझे समर्थन दिए।
जिनमें से एक हज़ार से ज़्यादा मतदान देने वाले हमारे डेलीगेट्स भी थे और बहुत सारे जो शायद वोट देने का हक नहीं था, लेकिन कांग्रेस पार्टी की भलाई के लिए काम करने वाले मुझे हर प्रदेश में आके समर्थन दिए। मैं चाहता हूं कि खड़गे साहब का विजय हम सब मान ले कि कांग्रेस पार्टी की जीत है। मैंने शुरुआत से ही कहा था, ये कोई व्यक्ति का विषय नहीं, मैं मेरे लिए कुछ नहीं चाहता। मैं सिर्फ चाहता हूं कि पार्टी मजबूत बने, क्योंकि भारतीय मजबूती के लिए एक कांग्रेस मजबूत होना बड़ी जरूरी।
आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस के बयान सुने। इसके बाद थरूर ने खड़गे को बधाई दी और नतीजों के बाद दोनों की साथ में तस्वीर भी सामने आई। टिप्पणीकार कहने लगे कि कांग्रेस की राजनीति में 10 जनपद के बाद अब 10 राजाजी मार्ग का भी महत्व हो चला है, जो कि mallikarjun kharge का सरकारी निवास है। तो अब सवाल यह है कि क्या कांग्रेस का आला कमान बदल जाएगा? टिप्पणीकार कहते हैं कि कांग्रेस में खड़गे एक मजबूत स्तंभ के तौर पर तो रहेंगे, लेकिन अब भी परिवार का से बना रहेगा, महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि वो कांग्रेस का सबसे बड़ा रैलिंग पॉइंट है। फिर जो कांग्रेस के समर्थक हैं उन्होंने कहा कि आप देखिए, अगर प्रतीकों की राजनीति सत्तारूढ़ भाजपा करती है, जब कोई आदिवासी महिला बनती है या कोई दलित पुरुष राष्ट्रपति बनता है, तो हम भी तो ये कह सकते हैं कि हमने समाज के सबसे पिछड़े वर्ग को अपनी पार्टी का सबसे बड़ा पद दिया। और जो लोग कांग्रेस और भाजपा दोनों की मुखालफत करते हैं, उन्होंने कह दिया कि खड़गे उतने ही पावरफुल होंगे कांग्रेस के सेंटर में जितना बीजेपी में जेपी नड्डा है। उनका कहने का तात्पर्य ये कि बीजेपी में अभी भी बड़े फैसलों में नरेंद्र मोदी और अमित शाह के कहे का वजन और संघ की सम्मति सबसे बड़ी होती है। तो सब अपने अपने ढंग से इसकी व्याख्या कर रहे थे। कुछ ने ये कहा कि यहां कम से कम ये तो तय हुआ कि कोई नया व्यक्ति गांधी परिवार से इतर अध्यक्ष बना, और भाजपा में भी ये तय नहीं होता कि एक ही परिवार से बने, क्योंकि रीजनल पार्टियों में भी जब अध्यक्ष का चुनाव होता है तो तयशुदा सा फॉर्मूला होता है कि जिस नेता ने पार्टी स्थापित की उसी के परिवार के व्यक्ति उसको आगे बढ़ाएंगे। इस एवज में समाजवादी पार्टी, राष्ट्रीय जनता दल, शिवसेना समेत कई दलों के नाम गिना दिए गए। संकेतों में सबने अपनी अपनी बात कही, पर इसको लेकर rahul gandhi जो भारत जोड़ो यात्रा निकाल रहे हैं, उनसे भी सवाल पूछा गया। आंध्र प्रदेश में यात्रा है इस समय, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और उन्होंने अपने रोल पर यह कहा।
There's a new president that's going to be elected this What will your role be in the party?
That's for the new president to decide.
So will you be reporting to the new president?
Obviously, the Congress president is the supreme authority in the Congress party, and every Congress member reports to that person.
Rahul Gandhi कहते हैं वो क्या करेंगे ये पार्टी के नए अध्यक्ष तय करेंगे। और बीजेपी वो आरोप लगा रही है कि कांग्रेस ने कठपुतली को चुना है, सब कुछ अब भी सोनिया गांधी के जरिए ही होगा। सुनिए।
हर पार्टी को अपना नेता चुनने का अधिकार है। कांग्रेस ने भी अपना अध्यक्ष चुना है, लेकिन इससे देश की राजनीति और कांग्रेस की राजनीति में कोई असर पड़ने वाला नहीं है। कांग्रेस इस समय वेंटिलेटर पर है, जर्जर हालत में है। नब्बे प्रतिशत कांग्रेस के बड़े नेता कांग्रेस छोड़ के जा चुके हैं और कांग्रेस पार्टी आज देश की राजनीति में एक एक्सपायर्ड इंजेक्शन की तरह है। अब एक्सपायर्ड इंजेक्शन का लेबल आप खड़गे साहब लगा दो, गहलोत साहब लगा दो, सोनिया गांधी जी लगा दो, प्रियंका गांधी लगा दो या rahul gandhi लगा दो, एक्सपायर्ड इंजेक्शन की प्रॉपर्टी बदलने वाली नहीं है। देश की जनता के लिए आज कांग्रेस एक एक्सपायर्ड इंजेक्शन है जो जर्जर हालत में है और इस बदल से ना देश की राजनीति में बदलाव आने वाला है, ना कांग्रेस की राजनीति में बदलाव आने वाला है। कठपुतलियों में भी महाकठपुतली ढूंढी गई, परिक्रमावादियों में भी महापरिक्रमावादी ढूंढा गया है और महापरिक्रमावादी का सबसे बड़ा पराक्रम यह है कि वो परिक्रमावादी।
बीजेपी ने कांग्रेस के नए अध्यक्ष को परिक्रमावादी करार दिया। इन सब के बीच माइक और कैमरा उस नेता की तरफ भी मुड़े जो अभी भी राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं और कुछ सप्ताह पहले तक तय माना जा रहा था कि वही कांग्रेस के अगले अध्यक्ष होंगे, अशोक गहलोत। सुनिए उनका बयान चुनाव के नतीजों के बाद।
घबरा करके करते हैं, उनको डर लगता है तो rahul gandhi से क्यों लगता है? इसीलिए लगता है कांग्रेस मुक्त भारत की बात क्यों करते हैं। अब इन सब के मुंह पे ताले लग जाएंगे जब इनकी यात्रा बहुत कामयाब हो रही है राहुल जी की। चुनाव अपना आप में एक चैलेंज था सबके सामने। बीजेपी को चुनाव करा के देखे कब उनके ब-, अध्यक्ष बदल जाते हैं, कभी राजनाथ सिंह जी आते, कभी अमित शाह जी आ जाते, कभी नड्डा साहब आते हैं। उनकी पार्टी का मामला है, पर चुनाव होते हैं क्या वहाँ पर? वो हमारी, हमारी तरफ देख के बातें करते थे। अब मैं समझता हूँ कि जो माहौल बना देश के अंदर, पूरी कांग्रेस एकजुट है, मजबूती के साथ में सब मुद्दों को लेके नेता प्रतिपक्ष अभी राज्यसभा में थे, अब उनकी नई भूमिका आ गई है, सब मिलकर के मैं समझता हूँ।
आरोप प्रत्यारोप की राजनीति से इतर mallikarjun kharge को लेकर नए सिरे से बायोग्राफर चौकन्ने हो गए हैं। कर्नाटक के दलित परिवार से आने वाले नेता हैं। हिंदी हार्टलैंड ने उन्हें मुकम्मल ढंग से तब नोटिस किया जब 2014 से 2019 के बीच गुलबर्गा के ये सांसद कांग्रेस पार्टी के लोकसभा में नेता बने, मुखिया बने।
उसके बाद उनको लेकर और कयास लगने लगे, लेकिन 2019 में वो गुलबर्गा से चुनाव हार गए, पहली दफा चुनाव हारे। इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद वो फिर से लाइमलाइट में लौटे। पहले तब जब वो अशोक गहलोत को समझाने के लिए, जयपुर की क्राइसिस को मैनेज करने के लिए वहां के प्रभारी अजय माकन के साथ भेजे गए, और फिर तब जब दिग्विजय सिंह सरीखे कई नामों की चर्चा के बीच आखिरी रोज उन्होंने पर्चा भरा। क्या है mallikarjun kharge की कहानी? शुरुआत तो हमने बताई कितनी त्रासद थी। मां की मौत के बाद खड़गे अपने पिता के साथ गुलबर्गा चले गए। पिता एक मिल में मजदूरी करते थे, वहीं पर उनकी शुरुआती पढ़ाई हुई और उसके बाद सरकारी कॉलेज में दाखिला, और यहीं से स्टूडेंट पॉलिटिक्स की शुरुआत भी हुई। जिंदगी में पहला चुनाव कॉलेज में ही लड़ा, छात्र संघ के महासचिव चुने गए और इसी राजनीति के दौरान उन्होंने मजदूर यूनियन में भी हिस्सेदारी शुरू कर दी। जब वो पूरी तरह राजनीति में उतरे तो भारतीय राजनीति का बहुत ही वोलेटाइल, बहुत ही घटना प्रधान युग चल रहा था। खड़गे संयुक्त मजदूर संघ के प्रभावशाली नेता के तौर पर पहचान बना चुके थे। उधर इंदिरा गांधी ओल्ड गार्ड से इतर अपनी पहचान बनाना चाह रही थी। कांग्रेस में बड़ा विभाजन हुआ था, साल था उन्नीस सौ उनहत्तर। उस समय कर्नाटक में एक कद्दावर नेता हुआ करते थे जिनका नाम था देवराज उर्स। खड़गे पर देवराज उर्स की नजर पड़ी और इसी नजर पड़ने का इनाम था कि उन्नीस सौ बहत्तर में सिर्फ 27 साल की उम्र में उन्हें पहली दफा विधायकी का टिकट मिल गया इंदिरा गांधी की कांग्रेस पार्टी से। वो विधायक बने, देवराज उर्स मुख्यमंत्री बने पहली दफा। देवराज उर्स जब सत्ता में लौटे तो उन्होंने खड़गे को अपनी मंत्री परिषद में जगह भी दी। गुरमितकल से जो विधायक थे वह माननीय मंत्री हो गए। पहली बार विधायक कब बने? उन्नीस सौ बहत्तर में, यानी आज से ठीक 50 साल पहले। कांग्रेस के कार्यकर्ता बार-बार इसी सुदीर्घ सार्वजनिक जीवन की तरफ संकेत कर रहे हैं। इंदिरा गांधी के जमाने से नरेंद्र मोदी तक का जमाना, आप देखिए कितना लंबा गैप है। खड़गे लगातार 9 बार विधायक बने, अलग-अलग कांग्रेस सरकारों में मंत्री रहे। कभी बंगारप्पा की सरकार, कभी वीरप्पा मोइली की सरकार, कभी एस एम कृष्णा की सरकार, कभी धर्म सिंह की सरकार, कभी और जो सरकारें रहीं उन सब में अलग-अलग विभाग भी बदलते रहे उनकी सीनियरिटी के हिसाब से। पर एक बात बार-बार कही जाती रही कि सियासत की काजल वाली कोठरी में इतना लंबा वक्त बीतने के बाद भी उन पर कोई बड़ा व्यक्तिगत रूप से इल्ज़ाम नहीं लगा।
हमने जब उनकी और बायोग्राफी खंगाली तो पता चला उन बड़े मौकों के बारे में जो उनके मिस के तौर पर माने जाते हैं कि जहां पर वो चूक गए। पहला बड़ा मौका आता है नब्बे के दशक के मध्य में। उस समय कर्नाटक में जनता दल की सरकार थी, एच डी देवेगौड़ा मुख्यमंत्री थे। उन्नीस सौ छियानवे में देवेगौड़ा प्रधानमंत्री बनकर दिल्ली आ जाते हैं और एच एम पटेल उनकी जगह पर सीएम बन जाते हैं। उस दौर में खड़गे कांग्रेस के नेता थे, विधायक दल के, यानी विपक्ष के नेता थे, कद्दावर हो गए थे, आला कमान के साथ अच्छे ताल्लुकात थे। और ये वो दौर था जब आला कमान बदल रहा था। नरसिम्हा राव का आला कमान, उसके बाद सीताराम केसरी का आला कमान और उसके बाद sonia gandhi का आला कमान। और जानकार कहते हैं कि उन्होंने सबके साथ अच्छे संबंध रखे। अमूमन जब मुख्यमंत्री के पद के लिए चुनाव होता है तो दो सबसे बड़े दावेदार होते हैं यदि पार्टी सत्ता में आए। एक तो जो पिछली विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष रहा ऐसा व्यक्ति, या फिर वो व्यक्ति जो प्रदेश में कांग्रेस का अध्यक्ष रहा। उन्नीस सौ निन्यानवे में कर्नाटक में कांग्रेस की वापसी हुई। लोग mallikarjun kharge की संभावनाओं के बारे में बात करने लगे, लेकिन पार्टी आला कमान ने मुख्यमंत्री के लिए नाम तय किया एस एम कृष्णा का। ये वही एस एम कृष्णा है जो बाद में मनमोहन सिंह की सरकार में विदेश मंत्री भी रहे और उसके बाद यूपीए का दौर बीतने के बाद कुछ समय के लिए भाजपा में भी आए। इनकी सरकार में खड़गे होम मिनिस्टर रहे। इसी शासनकाल में कुख्यात डाकू और तस्कर वीरप्पन ने कन्नड़ा सिनेमा के जाने माने एक्टर राजकुमार का अपहरण किया था। कांग्रेस समर्थक इस बात को खास तौर पर रेखांकित करते हैं कि खड़गे ने बतौर होम मिनिस्टर इस इशू को बहुत अच्छे से टैकल किया। फिर दो हज़ार चार में विधानसभा चुनाव हुए, कांग्रेस फिर जीती, पर नंबर कम थे तो जेडीएस से मिलकर सरकार बनाई। अब तय था कि mallikarjun kharge का नंबर आ ही जाए, लेकिन नंबर किसका आया? ऐन वक्त पर पर्ची खुली खड़गे के दोस्त और सियासी प्रतिद्वंदी धर्म सिंह के नाम की। खड़गे से सवाल पूछा गया, ये तो आपसे जूनियर है, आपके लिए झटका है, क्या आप अब भी मंत्री बनेंगे? उन्होंने कहा, पॉलिटिक्स में सीनियर जूनियर कुछ नहीं होता है, काम करते रहे। उसके बाद कार्यकाल पूरा होता है, दो हज़ार आठ में भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आती है, खड़गे अपना विधानसभा चुनाव लड़ते हैं और जीतते हैं आखिरी दफा विधायकी का चुनाव, क्योंकि दो हज़ार नौ में पार्टी आला कमान उन्हें लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए कहता है और फिर वो दिल्ली की राजनीति करने लगते हैं। एक ट्रिविया और चल रहा है सोशल मीडिया पर। खड़गे के पांच बच्चे हैं, दो बेटियां तीन बेटे। एक बेटी का नाम है प्रियदर्शनी, जो इंदिरा गांधी के बचपन का नाम था, और दो बेटों में एक का नाम है प्रियांक और दूसरे का राहुल।
लोगों ने कहा कि वो आला कमान से इतने प्रभावित थे कि नॉमेनक्लेचर में भी वो असर दिखा। पर अब तक खड़गे दिल्ली की राजनीति में सक्रिय नहीं हुए थे। कई ने कहा दिल्ली की राजनीति में सक्रिय नहीं थे, इसलिए कभी एस एम कृष्णा तो कभी धर्म सिंह से पिछड़ भी गए। लेकिन 2009 में वो दिल्ली आ चुके थे। हालांकि उससे पहले 2005 में वो प्रदेश कांग्रेस कमेटी के मुखिया भी बनाए जा चुके थे। 2009 में दिल्ली आने के बाद क्या होता है, हम जानते हैं कि यूपीए 2 का दौर शुरू होता है, यानी मनमोहन सिंह दोबारा प्रधानमंत्री बनते हैं 2009 के चुनाव के बाद, और खड़गे उन्हें मंत्रिपरिषद में जगह मिलती है। शुरुआती दौर में लेबर और एम्प्लॉयमेंट मंत्रालय मिलता है और 2013 में विधानसभा चुनाव में कांग्रेस की जीत होती है तो उनका नाम चलता है एक आखिरी बार सीएम की कुर्सी के लिए। लेकिन इस दफ़ा हार पहनाया गया विजय का सिद्धारमैया को, जो देवेगौड़ा की पार्टी छोड़कर कई बरस पहले कांग्रेस में आए थे। खड़गे को प्रमोशन मिलता है केंद्र में ही, रेलवे मंत्रालय उनको दिया जाता है। और 2014 के बाद की कहानी तो हम सब जानते ही हैं। अब इस कहानी का कर्नाटक से जो कनेक्शन है, कर्नाटक की राजनीति पर जो असर है, वो जानने के लिए हम सुनते हैं बेंगलुरु स्थित पत्रकार नागार्जुन को। सुनिए उनका बयान।
Mallikarjun Kharge जो कर्नाटक में एक भीष्म पितामह जैसा है आज के दिन में, जो 80 साल के है आज, uh, 1969 से उनका पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट है। 1969 में गुलबर्गा सिटी कॉर्पोरेशन का एक प्रेसिडेंट बने, सिटी कांग्रेस का प्रेसिडेंट बने पहली बार। 72 में पहली बार विधायक बने कर्नाटक असेंबली गुरमिट गुरमिटकल असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी से, और लगातार 9 बार जब तक डीलिमिटेशन हुआ था तब तक 9 बार वो विधायक रहे। कर्नाटक कर्नाटक में और कन्नड़ा में उनका एक टाइटल भी दिया है, सोल इल्लदा सरदारा, जिसका translation the person who doesn't have any loss, he has never lost any election till now. Until 2009 he quit, जो गुरमिटकल से सीधा लोकसभा आए गुलबर्गा कॉन्स्टिट्यूएंसी में। और जब वो मोदी जी का वेव था और बीजेपी जो वेव था 2014 में, तब भी वो नहीं हारे गुलबर्गा कॉन्स्टिट्यूएंसी में, तब भी वो एमपी थे। सिर्फ 2019 में वो पहली बार हारे। और मैं काफी बार उनसे बात कर चुका हूं, बट उनके मन में अभी भी, आज भी if you speak to him, Kharge ji के मन में एक दुख है कि मैंने 2019 कैसे हारा, मेरे जिंदगी में कभी हार नहीं देखा है, बट पहली बार मैं हार देखकर मुझे बहुत चोट हुई है। और उनका मानना है कि ये वो दूसरा इंटरनल पॉलिटिक्स के वजह से वो हारे, बट उनके कैंडिडेट्स के वजह से नहीं। बट और अक्रॉस ऑल पार्टीज, बीजेपी हो या जेडीएस हो या कांग्रेस हो, उनको एक नेता मानते हैं, क्योंकि हैदराबाद कर्नाटक में 371 जे रिजर्वेशन जो लाया है।
खड़गे की परीक्षा अब शुरू होगी, क्योंकि अगले ही बरस उनके गृह राज्य कर्नाटक में विधानसभा के चुनाव हैं और फिर 2024 में लोकसभा के चुनाव। तो कांग्रेस के अध्यक्ष के तौर पर उनके सामने क्या चुनौतियां होंगी, सुनिए वरिष्ठ पत्रकार राजेश जोशी का विश्लेषण।
देखिए, सबसे बड़ी चुनौती तो इस वक्त ये है कि कांग्रेस का अध्यक्ष होना वही सबसे बड़ी चुनौती है, क्योंकि कांग्रेस इस दौर में है इस वक्त जब उसको कोई अपना मुस्तकबिल नहीं दिख रहा है, भविष्य नहीं दिख रहा है। कोशिश कर रहे हैं rahul gandhi, आ, लेकिन एक के बाद एक जो चुनाव हारती जा रही है पार्टी, बड़े-बड़े नेता छोड़ के चले गए हैं। खड़गे के सामने चुनौती ये होगी कि एक तो पार्टी को साथ रखना होगा, पार्टी को आगे बढ़ना होगा और एक बहुत ही फॉर्मिडेबल, बहुत ही ताकतवर जो उनका राइवल है भारतीय जनता पार्टी, नरेंद्र मोदी और आ, अमित शाह और नड्डा की पार्टी, उसके साथ टक्कर लेनी है 2024 में, और इस बीच जो चुनाव होने वाले हैं गुजरात और आ, हिमाचल प्रदेश में, तो ये सबसे बड़ी चुनौती उनकी है। लेकिन इससे भी बड़ी चुनौती उनके सामने ये होगी कि क्या वो उसी तरह से संवाद कर पाएंगे गांव-गांव, जिला स्तर के कार्यकर्ताओं से, जैसे अमित शाह ने किया था जब वो अध्यक्ष बने थे भारतीय जनता पार्टी के। आ, बूथ स्तर के कार्यकर्ताओं से उनका कैसे संवाद होगा? बदायूं, बिलसी, मुजफ्फरनगर, आ, पटना, उत्तर भारत की मैं ख़ास तौर पे बात कर रहा हूँ। आ, वो कर्नाटक से आते हैं, उनका एक अपना ओहदा है, अपना मकाम है, आ, आ, राजनीति का बहुत बड़ा अनुभव भी है, लेकिन 80 साल की उम्र भी है, ये भी देखना चाहिए। तो इस उम्र में क्या वो एक अपने राइवल से कॉम्पीट उस तरह से कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, बहुत बड़ी चुनौती है। हालांकि उनके पक्ष में ये बात जाती है कि कांग्रेस पार्टी का जो अंदर का तनाव, अंदर का जो खिंचाव था, वो उनके आने से थोड़ा बहुत कम होगा। इसका मतलब ये है कि अगर कोई दूसरा नेता होता तो हो सकता है कांग्रेस का एक धड़का धड़ा उसके समर्थन नहीं होता, एक धड़ा उसके समर्थन में होता। खड़गे का उम्र है, खड़गे के पास उनकी उम्र है, अनुभव है और गांधी परिवार का आशीर्वाद है, गांधी परिवार के वो क्लोज कॉन्फिडेंट है। इस वजह से कांग्रेस की जो अपनी भीतर की उथल-पुथल हैं, भीतर के तनाव हैं, वो शायद थोड़ा कम हो।
अब रुख करते हैं दिन की दूसरी बड़ी खबर की तरफ। bilkis bano मामले में हत्यारों और बलात्कारियों की रिहाई आज एक बार फिर चर्चा में रही। गुजरात सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में एक भारी भरकम हलफनामा दायर कर अपने फैसले का बचाव किया, लेकिन जैसे जैसे हलफनामे से जुड़े खुलासे हो रहे हैं, गुजरात सरकार के फैसले और केंद्र से मिली मंजूरी पर सवालों की फेहरिस्त लंबी होती जा रही है।
हमने पिछले शो में विस्तार से इस पर बात भी की थी और कहा था कि तकनीकी रूप से फैसला सही हो सकता है, नैतिक रूप से नहीं। लेकिन अब जो तथ्य सामने आ रहे हैं वो रिहाई के फैसले के तकनीकी और कानूनी आधार को भी चुनौती दे रहे हैं। ये समझने वाली बात है कि महज अपराध की जघन्यता के आधार पर रिमिशन या जेल से रिहाई को गलत नहीं ठहराया जा सकता। अपराध की जघन्यता का संज्ञान न्यायालय सजा सुनाते हुए ले चुका होता है। जेल से रिहाई का फैसला कार्यपालिका के क्षेत्राधिकार में होता है और इस निर्णय पर पहुंचते हुए कार्यपालिका से अपेक्षा होती है कि वो दोषी में आए बदलाव अथवा सुधार के साथ उसकी रिहाई से समाज पर पड़ने वाले असर पर ध्यान दे और इसी को ध्यान में रखते हुए रिमिशन पॉलिसी के तहत नियम बनाए गए हैं। इस कसौटी पर गुजरात सरकार का फैसला कितना खरा उतरता है, जवाब के लिए कुछ बिंदुओं पर गौर करिए। इस बात का बड़ा प्रचार किया जा रहा है कि बलात्कारियों ने 14 साल की सजा भुगत ली, लेकिन जब प्रेस के हाथ हलफनामा लगा तब सामने आया कि सजा के दौरान दोषी नियमित रूप से बाहर आए और वो भी हजार हजार दिनों के लिए। रमेश चांदना एक हजार पांच सौ छिहत्तर दिन बाहर, इसमें एक हजार एक सौ अंठानवे दिन परोल और तीन सौ अठहत्तर दिन फरलो। जसवंत नाई एक हजार एक सौ उनहत्तर दिन, इसमें नौ सौ पचास दिन परोल के और दो सौ उन्नीस दिन फरलो के। इस सूची में अगला नाम है गोविंद नाई का, एक हजार दो सौ दो दिन, इसमें नौ सौ छियासी दिन परोल के और दो सौ सोलह दिन फरलो के। शैलेश भट्ट एक हजार एक सौ तीन दिन, इसमें नौ सौ चौंतीस दिन परोल के और एक सौ तिरसठ दिन फरलो के। इसे छह दिन की अस्थायी जमानत भी मिली थी। विपिन चंद्र जोशी एक हजार उन्यासी दिन, इसमें नौ सौ नौ दिन परोल के और एक सौ सत्तर दिन फरलो के। प्रदीप मोरडिया एक हजार दो सौ चौंतीस दिन, एक हजार ग्यारह दिन परोल के और दो सौ तेईस दिन फरलो के। बाका भाई वोहनिया नौ सौ अंठानवे दिन, आठ सौ सात दिन परोल के और एक सौ इक्यानवे दिन फरलो के। राजू भाई सोनी एक हजार तीन सौ अड़तालीस दिन, इसमें एक हजार एक सौ छाछठ दिन परोल के और एक सौ बयासी दिन फरलो के। मितेश भट्ट एक हजार पांच दिन, सात सौ इकहत्तर दिन परोल के और दो सौ चौंतीस दिन फरलो के। और राधे श्याम शाह एक हजार उनचास दिन, आठ सौ पंचानवे दिन परोल के और एक सौ चौवन दिन फरलो के। केसर भाई वोहनिया का भी सुनिए, एक हजार एक सौ पचहत्तर दिन, नौ सौ बहत्तर दिन परोल के और दो सौ तीन दिन फरलो के। आपको लग रहा होगा इतने नाम, इतने ब्यौरे गिनाने की वजह क्या है। ये नाम ऐसे ही नाम नहीं है। पूरे देश में, सुप्रीम कोर्ट में, मीडिया में, पब्लिक स्फीयर में चर्चा हुई है इस केस की, बहस हो रही है, लेकिन केंद्र और राज्य सरकार का रवैया नहीं बदल रहा है। परोल और फरलो पर अभी और बात होगी। आपको याद होगा परोल के दिनों को कैदी वापस जेल आकर फिर काटता है, फरलो के दिन सजा का हिस्सा मान लिए जाते हैं। ऐसे में रमेश चांदना ने एक साल से भी ज्यादा का वक्त खुली हवा में बिताया सजा के तौर पर। उस दौरान वो तकनीकी रूप से कैद भुगत रहा था। ठीक इसी तरह जसवंत नाई, गोविंद नाई, प्रदीप मोरडिया, मितेश भट्ट और केसर वोहनिया भी औसतन सात महीने या ज्यादा जेल से बाहर रही है। सिर्फ फरलो की बात कर रहे हैं और सजा का मीटर चलता रहा।
ऐसे में कोई ये कह सकता है कि भैया फरलो तो कैदी का अधिकार है और अधिकार मिलने पर सवाल नहीं उठाया जाना चाहिए। ठीक है, तब परोल पर ध्यान दीजिए। परोल कैदी का अधिकार नहीं होता है, इसके लिए एक ठोस कारण चाहिए होता है। मिसाल के लिए ऐसे किसी शख्स की मृत्यु या विवाह जिससे खून का रिश्ता हो। ये सोचने वाली बात है कि ऐसे कौन से ठोस कारण रहे होंगे कि रमेश चांदना और राजू सोनी तकरीबन सवा तीन साल परोल पर बाहर रहे। बाकी सारे कैदी भी ढाई से पौने तीन साल तक परोल पर रहे। फिर परोल देते वक्त सक्षम प्राधिकारी से विवेक के इस्तेमाल की अपेक्षा होती है। उसे यह देखना होता है कि कैदी के भाग जाने का खतरा तो नहीं है। इस बात का उल्लेख हमने इसलिए किया क्योंकि ये 11 कैदी कई बार परोल और फरलो की अवधि पूरा होने के बाद समय पर जेल नहीं लौटे। रमेश चांदना को 2015 में 14 दिन की फरलो मिली, लेकिन वो जेल लौटा 136 दिन बाद, यानी 122 दिन लेट। राजू सोनी को सितंबर 2013 में 90 दिन की परोल मिली, लेकिन वो जेल लौटा दो सौ सत्तासी दिन बाद, यानी एक सौ संतानवे दिन लेट। इसी तरह जसवंत नाई ने 2015 में सरेंडर के लिए 75 दिन ज्यादा लिए। गुजरात सरकार ने 14 साल की सजा पूरी होने वाली जो बात अपने हलफनामे में कही है, उसे इन बातों के संदर्भ में भी देखा जाना चाहिए। अब आते हैं सजा के दौरान इन कैदियों के अच्छे व्यवहार वाले बिंदु पर। सजा का मकसद होता है कैदी में सुधार लाना, लेकिन क्या ये कैदी सुधर रहे थे? जवाब ये रहा। मितेश भट्ट और राधेश्याम शाह जब परोल पर बाहर थे तब उन पर जून जुलाई 2020 में राधिकापुर पुलिस थाने में एक एफआईआर हुई। धारा लगी आईपीसी तीन सौ चौवन यानी किसी महिला की गरिमा को भंग करना, आईपीसी 504 यानी शांति भंग करने के मकसद से अपमान करना और 506(2 यानी आपराधिक रूप से धमकाना। ये लोग पिंटू भाई नाम के एक गवाह को धमका रहे थे। इस मामले में भी चार्जशीट दाखिल हो चुकी है और मामला न्यायालय में विचाराधीन है। इस मामले में आरोपियों की तरफ से भी क्रॉस एफआईआर हुई थी, पर मामला यही नहीं रुकता। शैलेश भट्ट के खिलाफ 1 जनवरी 2021 में मंसूरी अब्दुल रज्जाक अब्दुल माजी ने दाहोद पुलिस थाने में तहरीर दी। आरोप लगाया कि परोल के दौरान भट्ट ने उन्हें धमकाया। तहरीर में भट्ट को वापस भेजने की अपील भी की गई। गोविंद नाई के खिलाफ 30 जुलाई 2017 को इस्माइल घांची और इम्तियाज घांची ने पुलिस में तहरीर दी। इम्तियाज बिल्किस के ही गांव राधिकापुर के रहने वाले हैं और बिल्किस मामले में गवाह भी थे। उन्होंने आरोप लगाया कि गोविंद नाई ने उन्हें समझौते के लिए धमकाया और 5 साल बाद 19 सितंबर 2022 को, यानी कैदियों के छूटने के एक महीने बाद, इम्तियाज घांची ने भारत के मुख्य न्यायाधीश यूयू ललित को एक चिट्ठी भी लिखी। उन्होंने सीजीआई को लिखी चिट्ठी में कहा कि एक दूसरा दोषी राधेश्याम शाह उन्हें पिपलोद रेलवे फाटक पर मिला और बोला, तुम्हें मेरा नाम लेकर मिला क्या, मैं तो बाहर आ ही गया। रमेश चांदना, जिस नाम का आज बार बार जिक्र हो रहा है, इस पर प्रिजन्स एक्ट इक्यावन ए और इक्यावन बी के तहत भी मामला दर्ज किया गया। क्यों? क्योंकि उसने सरेंडर देर से किया था।
ये सारी जानकारियां हमने दो स्रोतों से ली, हिंदुस्तान टाइम्स के लिए मौलिक पाठक की रिपोर्ट और इंडियन एक्सप्रेस अखबार के लिए सोहनी घोष की रिपोर्ट। यहां तक आते आते आपको सजा की अवधि और सजा के दौरान कैदियों के व्यवहार की एक झलक मिल गई। अब आते हैं तीसरे बिंदु पर कि रिमिशन के नियमों का पालन किस तरह हुआ। हमने 18 अक्टूबर के बुलेटिन में इंटेंट ऑफ लॉ यानी कानून की मंशा का महत्व स्थापित किया था, लेकिन क्या गुजरात सरकार ने लेटर ऑफ लॉ को भी ठीक से पालित किया? आइए इस सवाल का जवाब खोजते हैं। 18 अक्टूबर को हमने आपको बताया था कि दोषियों की रिहाई के प्रश्न पर विशेष सीबीआई अदालत के जज ने आपत्ति ली थी, लेकिन गुजरात सरकार ने जो फैसला लिया वो जज की राय से उलट था। अब ये बात अपनी जगह है कि ये फैसला राज्य सरकार को ही लेना था, लेकिन उसे सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को ध्यान में रखते हुए ऐसा करना चाहिए था। साल 2016 में सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ ने एक महत्वपूर्ण फैसला दिया, कहा दोषी को माफ करते वक्त या रिमिशन देने का फैसला सजा सुनाने वाली कोर्ट के जज की राय के आलोक में ही लिया जाए। सादी भाषा में सुप्रीम कोर्ट कह रहा था कि सजा सुनाने वाले जज की राय को महत्व दिया जाना जरूरी है। कोर्ट ने अपनी इसी बात को अप्रैल 2022 के रामचंद्र बनाम छत्तीसगढ़ सरकार मामले में दोहराया भी। न्यायालय ने कहा कि यदि सजा सुनाने वाले जज की राय को सिर्फ खानापूर्ति मान लिया गया तो यह रिमिशन के कानून के मकसद को बेमानी कर देगा और तब ये पूरी प्रक्रिया महज एक औपचारिकता बनकर रह जाएगी। सुप्रीम कोर्ट के एक और फैसले पर गौर करना आवश्यक है। यह फैसला कहलाता है सन 2000 का लक्ष्मण नस्कर बनाम भारत सरकार। इसमें न्यायालय ने स्पष्ट रूप से बताया था किसी भी दोषी को रिमिशन देते वक्त किन बिंदुओं का ध्यान रखना आवश्यक होगा। क्या है ये बिंदु? अपराध व्यक्ति के खिलाफ हुआ या फिर समाज के? क्या दोषी द्वारा अपराध दोबारा किए जाने की आशंका है? क्या दोषी में अब अपराध करने की क्षमता बाकी नहीं रही? क्या दोषी को जेल में रखने से कोई मकसद पूरा होता है? दोषी के परिवार की आर्थिक सामाजिक परिस्थिति भी। दर्शक जानते हैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले पूरे भारत में लागू होते हैं। ऐसे में अभी बताए पहले बिंदु के संदर्भ में सीबीआई के स्पेशल जज आनंद एल यवलकर की राय का महत्व और बढ़ जाता है। सिर्फ इसलिए कि वो सजा सुनाने वाली अदालत के जज थे, इसलिए नहीं बल्कि इसलिए भी कि उन्होंने रिमिशन पर अपनी राय देते हुए दसवें पैरा में एक साफ तौर पर टिप्पणी लिखी कि इस मामले में सभी आरोपियों को बेगुनाह लोगों की हत्या और रेप का दोषी पाया गया था। आरोपियों का पीड़ितों के साथ ना तो कोई संबंध था ना ही दुश्मनी। यह अपराध सिर्फ इसलिए किया गया क्योंकि पीड़ित एक विशेष धर्म से थे। इस मामले में नाबालिग बच्चों और गर्भवती महिलाओं को भी नहीं बख्शा गया। ये हेट क्राइम और मानवता के विरुद्ध अपराध का सबसे वीभत्स रूप था। समाज की चेतना को प्रभावित करने वाला कृत्य था। इस अपराध में पीड़ित पक्ष वृहद समाज है। जब सीबीआई के जज ने कह दिया कि अपराध समाज के खिलाफ हुआ तो सुप्रीम कोर्ट के साल 2000 वाले फैसले के रहते रिमिशन मिल जाना समझ से परे है। ऐसा प्रतीत होता है कि गुजरात की सरकार ने एक नहीं दो स्तर पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले से इतर लाइन पकड़ी। वैसे अब इन सारी बातों का हिसाब सुप्रीम कोर्ट में ही फिर से होगा। देखते हैं कोर्ट पूर्व में दिए अपने फैसलों के आलोक में गुजरात की सरकार के फैसले को कैसे व्याख्यायित करता है। ये थी आज की दोनों बड़ी खबरें। अब चलते हैं सुर्खियों की तरफ।
पहली सुर्खी का संबंध बिहार के किशनगंज से है। सोमवार यानी 17 अक्टूबर को यहाँ के सरकारी स्कूलों की कक्षा सात में पढ़ने वाले स्टूडेंट तय समय पर अपने स्कूल पहुंचे। पेपर अंग्रेजी का, बच्चों को क्वेश्चन पेपर बांटे गए। एक सवाल ऐसा पूछा गया जिसे लेकर बिहार के शिक्षा विभाग पर सवाल उठने लगे। सवाल क्या था, पहले ये जान लेते हैं। What are the people of following countries called, यानी छात्रों को बताना था कि इन देशों के लोगों को क्या कहते हैं। सवाल में जिन देशों के बारे में पूछा गया उसमें चीन, नेपाल, इंग्लैंड के साथ भारत का जिक्र था और इसमें आखिरी ऑप्शन के तौर पर जिस देश का नाम लिखा था वो था कश्मीर। यानी सवाल पूछने वाले के मुताबिक कश्मीर भारत का हिस्सा नहीं, एक अलग देश है, ऐसा बताया गया। मामला सामने आने के बाद बिहार के बीजेपी ने महागठबंधन सरकार को घेरने में अपनी बात कही। क्या कहा, सुनिए अध्यक्ष को प्रदेश के।
सीमांचल के जिलों में यह पूछा जाना कि चीन के नागरिक को, इंग्लैंड के नागरिक को, नेपाल के नागरिक को, भारत के नागरिक को और उसी के साथ कश्मीर के नागरिक को क्या कहते हैं, यह बताता है कि यह सरकार कहीं न कहीं सरकार में बैठे हुए पीएफआई समर्थकों के और राजद के जो समर्थक पीएफआई हैं उनका नापाक।
इस मामले में बीजेपी बिहार सरकार पर तुष्टीकरण की राजनीति करने का आरोप लगा रही है। फिलहाल इस मामले में कार्रवाई क्या हो रही है, बिहार के मौजूदा शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर प्रसाद से सुनिए।
ये जो गलती जिसने भी अधिकारी की है, बड़े से बड़े अधिकारी हों, ये चूक हो चाहे जो हो, ये चूक नहीं माना जाएगा, उस पर कार्रवाई होगी। जांच हो रही है, डीएम साहब से लगातार संपर्क में है, डीएम साहब को कह दिया गया जांच करके अविलंब प्रतिवेदन देने के लिए। आपको लगता है कोई जानबूझ के कर सकता है यह हरकत? बावजूद भी जाने में करे अनजाने में करे, वो कार्रवाई के लिए है, कार्रवाई होगी। और क्या हो सकती है सब?
दर्शकों की जानकारी के लिए बता दें कि ये परीक्षा बिहार शिक्षा परियोजना परिषद के जरिए आयोजित कराई गई थी। बिहार में कश्मीर को अलग राष्ट्र बताने वाला सवाल पहली बार नहीं पूछा गया। इससे पहले साल 2017 में भी इसी तरह का एक मामला सामने आया था और तब इसे मानवीय चूक बताया गया था। अगली सुर्खी चीन की एक कारस्तानी से जुड़ी है। लश्कर तैयबा का खूंखार आतंकवादी है शाहिद महमूद। भारत और अमेरिका शाहिद महमूद को ग्लोबल टेररिस्ट की लिस्ट में शामिल कराना चाहते थे। ऐसा करने के लिए दोनों देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में बाकायदा प्रस्ताव लेकर आए, लेकिन चीन ने इस पर अड़ंगा लगा दिया। चीन ने आतंकवादी शाहिद महमूद को टेररिस्ट, ग्लोबल टेररिस्ट घोषित करवाने के भारत और अमेरिका के प्रस्ताव को स्थगित कर दिया। बीते चार महीने में ऐसा चौथी बार हुआ जब वैश्विक मंच पर आतंकवादियों के बचाव में चीन सामने आया।
संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में पाँच देश अमेरिका, ब्रिटेन, चीन, फ्रांस और रूस परमानेंट मेंबर हैं। इनके पास वीटो का हक है, यानी अगर उनमें से किसी एक ने भी परिषद के किसी प्रस्ताव के विरोध में वोट डाला तो वो प्रस्ताव पास नहीं होता। और चीन ने इसी वीटो पावर का इस्तेमाल आतंकवादी शाहिद महमूद के लिए किया। फिलहाल ये जान लेते हैं कि किसी को ग्लोबल टेररिस्ट घोषित करने पर होता क्या है। वैश्विक आतंकी घोषित हो चुके व्यक्ति को कोई भी देश अपनी सीमा में प्रवेश नहीं देता। वो जिस देश में रहता है वहां भी उसे किसी तरह की यात्रा करने की अनुमति नहीं होती। जिस भी देश में ऐसे व्यक्ति की संपत्ति होती है उसे जब्त करने का अधिकार उस देश की सरकार को होता है। अगली सुर्खी की तरफ चलते हैं। राजस्थान के सरकारी स्कूलों में टीचर्स के रिक्रूटमेंट यानी रीट एग्जाम से जुड़ी है ये सुर्खी। रीट यानी Rajasthan eligibility examination for teachers. इस परीक्षा के जरिए यह तय होता है कि आप शिक्षक बनने के योग्य उस राज्य में हैं या नहीं। दो लेवल के एग्जाम होते हैं, लेवल वन कक्षा एक से पांच तक के बच्चों के टीचर और लेवल टू यानी कक्षा छह से आठ और उससे आगे के टीचर। पिछले साल सितंबर में रीट की परीक्षा आयोजित की गई थी। इसमें लेवल वन के लिए पंद्रह हजार पाँच सौ पद और लेवल टू के लिए सोलह हजार पाँच सौ पद थे। परीक्षा में जमकर धांधली की शिकायत आई। पता चला कि आयोग से ही पेपर लीक हो गया। फिर परीक्षा रद्द हुई। फरवरी 2022 में परीक्षा रद्द होने के बाद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने आगे दोनों लेवल मिलाकर कुल बासठ हजार पदों के लिए भर्ती की घोषणा की थी। अब हुआ ये कि बीते 17 अक्टूबर को अशोक गहलोत ने इन्हीं बासठ हजार पदों में से छियालीस हजार पाँच सौ पदों पर भर्ती की जानकारी दी। इन छियालीस हजार पाँच सौ पदों में लेवल वन में इक्कीस हजार पद और लेवल टू में पच्चीस हजार पाँच सौ पदों पर भर्ती की बात सीएम ने कही। और सरकार के इसी फैसले का विरोध शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे अभ्यर्थी कर रहे हैं। उनका कहना है सरकार ने बजट सत्र के दौरान लेवल टू में इकतीस हजार पाँच सौ पदों पर भर्ती की बात कही थी, लेकिन अब केवल पच्चीस हजार पाँच सौ पदों पर भर्ती की बात कह रही है। लेवल टू से छह हजार पद घटाकर लेवल वन में जोड़ दिए गए। ये नाइंसाफी है। बरसों बाद भर्ती आती है, फिर पेपर लीक हो जाता है, परीक्षा रद्द होती है, दोबारा परीक्षा, फिर वही पूरा प्रोसेस, और फिर एक दिन पता चलता है जितनी सीटों पर सरकार ने पहले भर्ती की बात कही थी उसमें भी कटौती हो गई। राजस्थान में शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे अभ्यर्थी सोशल मीडिया पर हैशटैग चलाकर अपना विरोध दर्ज करा रहे हैं। अगली सुर्खी डॉलर और रुपए से जुड़ी है। डॉलर के मुकाबले भारतीय रुपए का कमजोर होना जारी है। आज यानी 19 अक्टूबर के दिन रुपए ने डॉलर के मुकाबले गिरने का नया कीर्तिमान स्थापित किया। भारतीय रुपया आज अमेरिकी डॉलर के मुकाबले इकसठ पैसे गिरकर तिरासी दशमलव जीरो तीन के ऑल टाइम लो पर आ गया, जो इसका अब तक का सबसे निचला स्तर है। देश की अर्थव्यवस्था, देश की व्यवस्था, सब में दिलचस्पी लीजिए, क्योंकि देश हमारा और आपका है। Lallantop Show यहीं पर समाप्त होता है। अपना और अपनों का खूब ख्याल रखिए। शुभ रात्रि। मिटाने खबरों का गैप रोज रात आठ बजे आएगा Lallantop show live on app. Download करें Lallantop ऐप।